Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. Class ninth S S T का हम लोग सैम्पल पेपर देखने वाले हैं। तो देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपके एग्जाम के लिए होंगे। When did French Revolution take place? French Revolution कब हुआ था? तो देखिए इसका आंसर है 14 जुलाई 1789। तो 14 जुलाई 1789 को हुआ था French Revolution. When was Indian Constitution adopted? Indian Constitution को हमने कब अडॉप्ट किया था? तो इसका आंसर है 26 नवंबर 1949 को हमने अपना संविधान अडॉप्ट कर लिया था। How many families live in village Palampur? तो 450 काफ़ी सारी फैमिलीज रहती थी। ड्यूमा क्या है? तो रशियन पार्लियामेंट जो थी उसको हम लोग ड्यूमा रशियन असेंबली को बोला गया। What are the two types of democracy? तो एक तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी होती है और एक इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी होती है। तो देखिए डायरेक्ट डेमोक्रेसी कैसी हुई? डायरेक्ट डेमोक्रेसी देखिए क्या होता है ना कि आप डायरेक्टली अपने रूलर को वोट देते हैं। दुनिया में ज़्यादातर जो डेमोक्रेसी होती है वो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी ही होती हैं, जैसे कि इंडिया भी एक इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी आप लोग कह सकते हैं, क्योंकि हमारे जो प्राइम, हम बहुत सारे एम पीज़ को चुनते हैं और वो एम पीज़ इन टर्न जो है वो प्राइम मिनिस्टर को, प्रेसिडेंट को है ना चुनते हैं। Explain the three states in which French society was divided. तो फ्रेंच सोसाइटी कितने पार्ट्स में डिवाइडेड थी? तो देखो तीन है ना, तो क्लर्जीमैन, नोबल्टी और थर्ड एस्टेट जो था, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड एस्टेट इस तरीके से डिवाइडेड थे। Name the three countries bigger than India. India से जो बड़ी तीन कंट्रीज़ हैं उनके नाम आप बताइए। तो देखिए Russia, USA, Australia, China, Brazil, ये सारे देश इंडिया से बड़े हैं। Write any three arguments in favour of democracy. Democracy के फेवर में आपको तीन आर्ग्यूमेंट्स बताने हैं। तो काफ़ी सारे आर्ग्यूमेंट्स हैं भाई, हम लोग अपना रूलर खुद चुनते हैं, लोगों के पास वोट देने का अधिकार होता है, गवर्नमेंट जो होती है वो एक फ़िक्स टाइम पीरियड के लिए चुनी जाती है, जैसे कि इंडिया में चार साल के लिए। लोगों के पास फंडामेंटल राइट्स होते हैं, और भी आप काफ़ी सारे पॉइंट्स लिख सकते हैं। फंडामेंटल राइट्स होते हैं, हमारे पास एक रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, हम लोग के पास एक जुडिशरी है, अगर हमारे राइट्स को हनन किया जाता है, हमें राइट्स हमसे छीनने की कोशिश की जाती है तो हम जुडिशरी के पास जा सकते हैं। तो ये सारे आर्ग्यूमेंट्स होते हैं डेमोक्रेसी के पक्ष में, फेवर में। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, what was social and economic condition of Dalit in village Palampur? तो देखिए ज़्यादा अच्छी कंडीशन नहीं थी, लैंडलेस थे, इलिटरेट थे, सेपरेट एरियाज फ्रॉम विलेज। तो देखो क्या था, ज़मीन उनके पास नहीं होती, ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते और गांव के एक अलग थलग इलाके में जो है दलित रहते थे और ज़्यादातर मतलब थोड़े टाइम, कुछ टाइम पहले तक भी और आज भी कई इलाकों में ऐसा देखे, देखने को मिलता है। जो शेड्यूल कास्ट हैं, शेड्यूल ट्राइब हैं, तो उनको मतलब एक अलग एरिया में वो लोग रहते हैं बाकी दूसरे एरिया से, और पढ़ने में मतलब स्कूल्स भी कम जाते हैं और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी उनके पास कंपैरेटिवली कम होती हैं। What do you understand by people as resource? तो पीपल रिसोर्स कब बनते हैं? जब लोगों के पास अच्छी हेल्थ होती है, लिटरेसी यानी कि पढ़े लिखे होते हैं, लोगों के पास हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ होती हैं और स्कूल जाने की सुविधाएँ होती हैं, है ना, और उनको टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना आता है, तो हेल्थ केयर अच्छा होता है, वो एजुकेटेड होते हैं, पढ़े लिखे होते हैं, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर पाते हैं, तो यही सब इंसान को एक रिसोर्स बनाते हैं। Who were considered as undesirables by the Nazis and why? Nazis को कौन अनडिज़ायरेबल लगते थे, मतलब ये लोग ठीक नहीं हैं। तो देखो जिप्सीज, ज्यूज, नॉडीज़, ये जो थे नाजीज़ को लगता था कि अनडिज़ायरेबल है। और जो विकलांग लोग होते थे, मतलब जिनके हाथ पैर में या फिर कोई बॉडी में प्रॉब्लम है, वो भी नाजीज़ को अनडिज़ायरेबल लगते थे। और स्पेशली ज्यूज़, ज्यूज़ को तो कंसंट्रेशन कैंप में भेजा गया था, उनको जहरीली गैसों के द्वारा मार दिया गया था नाजीज़ के द्वारा। Describe the relationship between nobles and peasant in Russia in Russian early nineteen century. तो अर्ली नाइनटीन सेंचुरी में नोबल्स और पीजेंट्स के बीच में कैसा रिलेशन था? तो पीजेंट्स यानी कि किसान जो थे were poor and treated badly by nobles, sometimes people were murdered by nobles. तो मतलब नोबल्स काफ़ी ज़्यादा ख़राब तरीके से ट्रीट करते थे किसानों को। नोबल्स कौन होते थे? जो अमीर लोग होते थे या फिर जिनके पास बहुत बड़ा जो है लैंड हुआ करता था, वो नोबल्स होते थे और वो किसानों को अच्छा ट्रीट नहीं करते थे। क्वेश्चन थर्टीन है, who was ruling over Russia during Russian revolution, how was he responsible for revolution? जब रशियन रिवॉल्यूशन हुआ तब रशिया पे रूल कौन कर रहा था? जार निकोलस टू। इंपॉर्टेंट है। अब वो रिवॉल्यूशन का कारण कैसे बना? क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा मतलब आप बेवकूफ़ उसको कह सकते हैं, लोगों पर काफ़ी अत्याचार एक्चुअली उसने किए थे। Believed in divine right of king, autocratic rule, bureaucracy was heavy. तो मतलब अपनी अपनी चलाना, तानाशाही करना, लोगों की बिल्कुल ना सुनना, और मतलब वहाँ पे अगर आटे की कमी हो रही है तो आ, कह रहे हैं कि चावल क्यों नहीं खा लेते, या फिर इस तरीके की बातें करना जो लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आई और लोगों ने उसका शासन जो है वो उखाड़ करके फेंक दिया। What are the features of MNREGA 2005? तो देखो सौ दिन का एश्योर्ड काम मिला मिलेगा मनरेगा में। अगर काम नहीं दिया गया तो अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस मिलेंगे, यानी कि अगर गए लोग काम मांगने काम नहीं मिला तो उनको बेरोज़गारी भत्ता दिया जाएगा। जॉब फॉर नीडी पीपल, जिनको ज़रूरत है उनको ज़रूर नौकरी दी जाएगी। ये था Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act.
क्वेश्चन 15 है, who are recognised as poor, गरीब किनको कहा गया? देखिए किनको कहा जाएगा, जो गरीबी रेखा के नीचे रह रहे हैं, जो जिनके पास एक पर्टिकुलर इनकम नहीं है, जो हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ को जो है अवेल नहीं कर सकते, अपने बच्चों को अच्छे स्कूल्स में नहीं भेज सकते हैं, तो जो जैसे ढाबों पे काम कर रहे हैं, स्लम्स में रह रहे हैं, कैजुअल लेबरर्स हैं, इनको हम लोग गरीब कहेंगे। What are the importance of river in Indian economy? देखिए रिवर्स की इंपॉर्टेंस तो बहुत ज़्यादा होती है, जहाँ से भी नदियाँ निकलती हैं वहाँ का एरिया जो है वो फर्टाइल हो जाता है, वहाँ पर खेती बहुत अच्छी हो जाती है, पीने का पानी लोगों को आसानी से मिल जाता है, वहाँ से बिजली बनाई जा सकती है। तो various water irrigation for agriculture, various use of farming and domestic use of water, generate electricity, तो बहुत सारी चीज़ें हम लोग कर सकते हैं। How many physical division of India are there, write its name. देखिए फिजिकल डिवीजन जो है इंडिया के वो काफ़ी सारे हैं, जैसे कि हम लोगों के यहाँ क्या है, प्लेन्स हैं और माउंटेन्स हैं और हमारे पठार हैं, जैसे कि हमारे प्लेट्यूज़ हैं और हमारे है ना आइलैंड्स हैं, तो Himalayan mountains, northern plains, peninsular plateau, Indian desert, coastal plain, islands, ये सारे के सारे हमारे फिजिकल डिवीजन हैं इंडिया के। Two rivers drain from west to east, तो इनका नाम है Narmada and Tapi. Explain the role of health in our lives. हमारी ज़िंदगी में हेल्थ का क्या रोल है? देखिए हेल्थ तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जब भी आप नोटिस करिए आप बीमार होते हैं कि आप कुछ कर पाते हैं ना, आप पढ़ाई कर पाते हैं, ना ही आप बाहर खेलने जा पाते हैं, और इनफैक्ट आप बहुत ज़्यादा बीमार हैं ना ही आप वीडियो गेम खेल सकते हैं, आप टीवी या फ़ोन तक भी यूज़ नहीं कर पाते हैं अगर आप बहुत ज़्यादा बीमार होते हैं तो। चाहे आपकी फ़िज़िकल या फिर अगर हम मेंटली बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं तो भी हम कोई भी काम अच्छे से नहीं कर पाते हैं। तो फिज़िकल और मेंटल हेल्थ दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। Healthy mind in healthy body, energetic, powerful, ठीक है। तो हम लोग अगर हेल्दी होते हैं तो हम सारे काम अच्छे से कर पाते हैं, इसलिए जो है हेल्थ हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Who are the poorest in the poor, तो पुअरेस्ट ऑफ द पुअर आप क्यों कहेंगे? Women, girl child, old people, या फिर आप कहेंगे जो एस टीज़, एस टीज़, इनको हम लोग पुअरेस्ट ऑफ द पुअर कहते हैं, गरीबों में भी सबसे गरीब। Describe the circumstances leading to outbreak of the revolutionary protest in France. तो देखो फ्रांस में इतने ज़्यादा प्रोटेस्ट एकदम से कैसे हो गए? तो भाई जो लुई सिक्सटीन था ना, ये तो बड़ी लग्जूरियस लाइफ जीता था, मगर फ्रांस में जो है वो सूखा पड़ रहा था, फूड ग्रेन की कमी हो रही थी, ट्रेजरी खाली हो रही थी, यानी कि सरकार का यानी कि राजा का खुद का पैसा भी खाली हो रहा था, तो ज़्यादा पैसा भी नहीं बचा था फ्रांस में, और फसल भी ज़्यादा नहीं उग पाई थी, लोग बेरोज़गार थे, खाने की कमी थी। मगर जो लुई सिक्सटीन था वो तो अपनी मतलब बिल्कुल ऐशो आराम की जीवन जी रहा था, तो लोग बहुत ज़्यादा चिढ़ गए थे इस बात से। What are the causes of poverty in India? Suggest your opinion to reduce the poverty. India में गरीबी का क्या कारण है? देखो हम लोग बहुत ज़्यादा लंबे समय तक, लगभग 200 साल तक गुलाम रहे हैं अंग्रेज़ों के। सबसे बड़ा कारण तो यही है।
कि भाई इंडिया गरीब है। फिर लैंडलेसनेस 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 मतलब जो लोग हैं उनके पास ज़मीन नहीं है अपनी, वो बंधुआ मजदूरी, बंद सॉरी बंधुआ मजदूरी नहीं, गलत वर्ड यूज़ कर दिया मैंने, लोगों को दूसरों के लैंड पर काम करना पड़ता है। लोग कम पढ़े लिखे हैं, इलिटरेसी, इलिटरेसी भी एक कारण है। पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है हमारे देश की, तो ये सारे के सारे जो है वो कारण हैं हमारे देश में गरीबी के। किस तरीके से हम लोग गरीबी को कम कर सकते हैं? देखो सबसे आसान तरीका है लिटरेसी को बढ़ा करके, एजुकेशन दे करके, टेक्निकल एजुकेशन दे करके, लोगों की हेल्थ इम्प्रूव करके, है ना, इन सब तरीक़ों से हम लोग अपने देश की पॉवर्टी को रिड्यूस कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ सेटअप करके। फीचर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, तो five features of Indian constitution अगर हम लोग कहें तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, लिखा हाथ से मतलब लिखा हुआ कॉन्स्टिट्यूशन है। हमारे पास फंडामेंटल राइट्स हैं, हमारे पास सुप्रीम कोर्ट है, सेक्युलर है हम, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डीपीएसपी है, इक्वालिटी, लिबर्टी, फ्रेटर्निटी, ये सारे के सारे फीचर्स हैं हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के। What are the causes of river pollution in India? River pollution के देखिए बहुत सारे कॉजेज़ हैं। ह्यूमन रिलीजियस एक्टिविटीज़, ये भी हम लोग बहुत सारी मतलब गंदगी डाल देते हैं, और इंडस्ट्रियल वेस्ट भी बहुत ज़्यादा जाता है, इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स, ये सारे के सारे भी हम लोग सब नदियों में बहा देते हैं, इस वजह से नदियाँ बहुत हम गंदी कर रहे हैं। अपार्थाइड क्या है? In what ways white people discriminated not non white in South Africa. देखिए नस्ल भेद या फिर रंग भेद की नीति को हम लोग अपार्थाइड बोलते हैं। तो अपार्थाइड क्या होता है? कलर, क्रीड, रेस या फिर फिजिकल अपीयरेंस के बेसिस पर अगर भेदभाव किया जाता है तो उसको ही हम लोग अपार्थाइड बोलते हैं। अब साउथ अफ्रीका में किस तरीके से होता था, तो जो वाइट लोग थे ना और ब्लैक लोग थे उनकी कॉलोनियाँ बटी हुई थी, सारे के सारे जो अच्छे एरियाज़ थे वो वाइट लोग वहाँ पर रहते थे, सारे ख़राब एरियाज़ या ख़राब चीज़ें जो थी वो ब्लैक लोगों के मतलब पास थी, सारी ख़राब एरियाज़ ब्लैक लोगों का और सारा अच्छा एरिया वाइट का, और बहुत बुरा बर्ताव किया जाता था वाइट के द्वारा ब्लैक पर। अब देखिए लास्ट जो है वो मैप है, तो हमें ईस्टर्न घाट बताना है। तो ये मैप में जो ये वाला पार्ट है ये ईस्टर्न घाट है, इधर जो आता है ये वाला पार्ट ये वेस्टर्न घाट है। फिर हमें अंडमान निकोबार, तो ये अंडमान निकोबार इस तरफ आते हैं हमारे ईस्टर्न घाट के नीचे वाली साइड पर, और इधर लक्षद्वीप हमारा आता है इस साइड। और two poorest state in India, तो बिहार और उड़ीसा टू पुअरेस्ट स्टेट हैं इंडिया के। तो ये हम लोगों ने QUESTION PAPER देखा। वीडियो पसंद आए तो like share and subscribe. Thank you.